बेसिकली वो सरकार के खिलाफ नहीं बोल रहे, जो महाराष्ट्र में गलत हो रहा है उसके खिलाफ Kirit Somaiya जी हमेशा बोलते आए हैं। जिनको डर है तभी तो धारा 144 लगा दी कि ये जो भी इल्जाम लगाया जा रहा है उसमें कहीं ना कहीं सच्चाई है। डेढ़ साल में आपको पता है कि क्या कोई एक्स नेवी ऑफिसर, क्या कंगना रनावत, क्या अर्नब गोस्वामी, क्या सुशांत सिंह राजपूत का केस, दिशा का केस, कोई भी चीज जो भी बोलेगा आप उसको गाली भी दे देंगे, उसका दफ्तर भी तोड़ देंगे, आप उसका घर तोड़ देंगे। आप महाराष्ट्र में खून करके भी अगर आप सरकार में हैं तो आप माफ हैं, आपके ऊपर कोई सवाल नहीं उठाएगा। लेकिन अगर यही दिल्ली में हो रहा है तो मोदी जी के नाम पे गालियां देना शुरू कर देते हैं। जेएनयू वालों को भी नजर नहीं आती, लिबरल गैंग को भी नजर नहीं आती। जो लोग बंगाल से हाथरस गए, जो महाराष्ट्र से हाथरस गए, जो दिल्ली से हाथरस गए, उदित राज जैसे नेता, आज कोई भी नेता, वो भाई बहन महाराष्ट्र क्यों नहीं गए, बंगाल से महाराष्ट्र क्यों नहीं गए, उदित राज हाथरस चलो की जगह साकी नाका महाराष्ट्र चलो, Mumbai चलो क्यों नहीं बोलते? रेप किस राज्य में हुआ, वहां किसकी सरकार है? अगर राजमाता और राजमाता के बंधुओं की सरकार है तो वहां चुप रहना है, वहां कुछ नहीं बोलना, वहां भाई बहन मुंह पे टेप लगा लेंगे। अंबानी देश के इतने बड़े उद्योगपति हैं, हजारों लाखों लोगों को वो उन घर चला रहे हैं, वो इतने बड़े इंडस्ट्री से। आपको लगा कि आपने जैसे सुशांत के केस में किया आप वैसे ही करके निकल जाएंगे। Mumbai पुलिस कमिश्नर भागा भागा फिर रहा है या परमवीर सिंह को भगा दिया है, तो इसका मतलब ये ऊपर से लेके सब मिले हुए हैं, उन कर्मा रिटर्न्स ये सब के सब जाएंगे जेल।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का Pyara Hindustan पर। BJP नेता Kirit Somaiya को Karad Railway Station से गिरफ्तार कर लिया गया था। आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार की इतनी तानाशाही है कि Kirit Somaiya ने आवाज उठाई थी उनके मनी लॉन्ड्रिंग और NCP के जो नेता है हसन मुश्रीफ और Ajit Pawar, जिनकी जो शुगर की फैक्ट्री है कोल्हापुर में, वहां जाकर वो पड़ताल की मांग करने वाले थे और जांच की मांग कर रहे थे कि ये लोग मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरीके के घोटाले कर रहे हैं जो सामने आने चाहिए, तो उनको अब इन्होंने उठा लिया है वहां से। Preeti Pandey जी मेरे साथ है। प्रीति जी, जिस तरीके से ये लोग तानाशाही करते हैं महाराष्ट्र में, बड़े नेता हैं Kirit Somaiya, उनको इन्होंने उठा लिया रेलवे स्टेशन से, क्या कहें?
देखिए, सोमैया जी जो है पिछले एक साल से महाराष्ट्र में जो तानाशाही की सरकार वहाँ पे चल रही है, उस सरकार पे लगातार वो आवाज़ उठाते आए, उस सरकार के खिलाफ लगातार, बेसिकली वो सरकार के खिलाफ नहीं बोल रहे, जो महाराष्ट्र में गलत हो रहा है उसके खिलाफ Kirit Somaiya जी हमेशा बोलते आए हैं। और आज जब उनको किसी तरह का शक है या उनके दिमाग में कुछ है या कोई ऐसी बात जो उनको पता है, देखिए इतना बड़ा नेता अगर किसी के ऊपर इल्जाम लगाता है, वो भी ऐसा नेता जो NCP का विधायक है, सिटिंग विधायक है, Ajit Pawar जी के बारे में अगर कोई बात कह रहा है, ये सारे बहुत बड़े बड़े नेता हैं, तो अगर इतना बड़ा लेवल का नेता है, इतने बड़े लेवल के नेता के बारे में कुछ कह रहे हैं, तो इसका मतलब कुछ सबूत भी होंगे, कुछ चीजें भी होंगी। उसकी जांच पड़ताल नहीं करके धारा 144 लगा के उनको गिरफ्त में लेने, गिरफ्तारी में लेने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं सच की आवाज फिर से दबाने की कोशिश महाराष्ट्र सरकार कर रही है। धारा 144 लगाने का मतलब कि आप इतने ज्यादा लोग वहां इकट्ठे नहीं हो सकते, आप वहां पे जा नहीं सकते, तो कहीं ना कहीं आपको अंदर से डर है कि अच्छा ये अगर वहां चले जाएंगे तो जो ये कह रहा है Kirit Somaiya जी कह रहे हैं कि जो ये घोटाले की बात कर रहे हैं, जो ये शुगर मिल्स की बात कर रहे हैं, जो हमारी धांधली की बात कर रहे हैं, जिनको डर है तभी तो धारा 144 लगा दी। ऐसा क्या देश में आपातकाल हो गया, इमरजेंसी हो गई कि महाराष्ट्र के एक जगह एक जिले में आपने धारा 144 लगा दी? आपने धारा एक तब तो नहीं लगाई जब इतने लोग सड़कों पे खड़े हो जाते हैं सी एन आर सी के लिए, इतने लोग सड़कों पे जब प्रधानमंत्री के लिए कुछ बोलते हैं तब तो आप वहां पे धारा से 144 नहीं लगाते। इसका मतलब आप अंदर से डरे हुए हैं, आप सच को दबाना चाहते हैं।
हम्म, अच्छा, जिस तरीके से Kirit Somaiya की गिरफ्तारी हुई है और ये भी बोला जा रहा था, Kirit Somaiya ने खुद बोला था अपने इंटरव्यू में कि मेरी जान को भी खतरा हो सकता है। आपको पता ही होगा सुशांत केस कि, किस तरीके से वहां पर चला था, तो अब Kirit Somaiya जी की जान पर खतरा, चाहे नारायण राणे की हम बात करें उनके घर पर भी पथराव कर दिया था, तो किस तरीके की ये लोग बात?
देखिए, यही चीज अगर उत्तर प्रदेश में होता, अगर उत्तर आज जो वहां पे महाराष्ट्र में हुआ है, क्योंकि महाराष्ट्र वाले मैंने अभी अभी आज ही मैंने एक ट्वीट किसी का पढ़ा और ऐसा सुनने में आया कि Shivsena और इस तरह के सारे जो वहाँ के लोग हैं जिनकी जमानत जब्त बिहार में भी हुई कई जगह, शायद ये यूपी में भी चुनाव लड़ने जा रहे हैं। मैं उसको इसलिए जोड़ रही हूँ कि यूपी से बात करना बहुत जरूरी है क्योंकि ये यूपी में ही कदम रखने जा रहे हैं। सेम यही चीज़ मनीषा जी अगर यूपी में हुई होती, यकीन मानिए अगर यूपी का कोई नेता जो भाजपा का नहीं होता, Congress का होता, सपा बसपा का होता और किसी अन्य पार्टी, पीस पार्टी का होता, किसी और पार्टी का होता, वहां अगर किसी विधायक को उठा लिया जाता, गिरफ्तार कर लिया जाता, 144 लगती, आप यकीन मानिए यही Shivsena के लोग महाराष्ट्र में बैठ के छाती पीट रहे होते। हो हमारे यूपी में रहा होता, यूपी के जिले की बात होती, लेकिन वहां पे जितने लोग चिल्लाने आते हैं उससे ज्यादा Shivsena के लोग महाराष्ट्र में चिल्लाने आते हैं। बंगाल की दीदी भी चिल्लाने लगती है बंगाल से। तो यूपी में अगर कोई बात होती तो आप छाती पीटने लगते हैं, आप उसको तानाशाही, योगी जी तानाशाही है, योगी जी जो है वो ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, आप योगी जी को बदनाम करने की बात करते हैं, आप यूपी में चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं, लेकिन आप अपने महाराष्ट्र में वो सोमैया जी भी बड़े नेता हैं, छोटे लेवल के नेता नहीं है। उतना बड़ा नेता अगर किसी पे आरोप लगा रहा है, कोई बात लगा रहा है, तो आपको उसकी जांच पड़ताल करनी चाहिए। आप जांच पड़ताल नहीं करके आप अंदर से डर जाते हैं क्योंकि आपको पता है कि ये जो भी इल्जाम लगाया जा रहा है उसमें कहीं ना कहीं सच्चाई है। अगर सच्चाई नहीं है तो जाने दीजिए ना, आप उस जिले में जाने देते, आप उस जिले में आपको 144 लगाने की जरूरत ही नहीं थी, उनको केस करने देते, उनके ऊपर बात करने देते, जांच पड़ताल करने देते, जो सच होता वो सामने आ जाता। लेकिन आपको किसी भी तरह सोमैया जी को वहां जाने नहीं देना है। सोमैया जी ने जो इल्जाम लगाया है वो सच है कहीं ना कहीं, आप डरते हैं अंदर से, सच नहीं है तो भी तो आप डरते हैं। अगर आप नहीं डरते तो आप 144 नहीं लगाते। सारा ज्ञान जब आप उत्तर प्रदेश में देते हैं, जब आप चुनाव लड़ने भी आएंगे और वहां जरा सी भी तानाशाही हो जाएगी तो हाय हाय योगी, हाय हाय मोदी लोग करने लगते हैं। लेकिन महाराष्ट्र सरकार जब कोई चीज करती है तो यही यही सारे लोग शांति से बैठे रहते हैं। वहां की तानाशाही आपको नहीं दिखती। महाराष्ट्र की तानाशाही देखिए किसी से नहीं छिपी। डेढ़ साल में आपको पता है कि क्या कोई एक्स नेवी ऑफिसर, क्या कंगना रनावत, क्या अर्नब गोस्वामी, क्या सुशांत सिंह राजपूत का केस, दिशा का केस, कोई भी चीज जो भी बोलेगा आप उसको गाली भी दे देंगे, उसका दफ्तर भी तोड़ देंगे, आप उसका घर तोड़ देंगे, आप तिलोजा जेल भेज देंगे, आप सब कुछ कर सकते हैं। आपके सरकार के खिलाफ कोई नहीं बोल सकता, ना बंगाल सरकार ना महाराष्ट्र। दो सरकारें इस समय देश में ऐसी हैं जिनके खिलाफ आप कुछ बोलेंगे तो आपके ऊपर एफ आई आर पे एफ आई आर हो जाएगा। आपको पता होगा कि पालघर के केस में अर्नब पे दो सौ एफ I R हुए। आपको पता है कि आप जैसे जब पत्रकार जब जाते हैं देश में जगह जगह तो आप लोगों के साथ क्या बदसलूकी होती है, हम एक्टिविस्टों के साथ कितनी बदतमीजियां होती हैं, गालियां आती हैं, धमकियां आती हैं। तो ये सारी चीजें महाराष्ट्र में माफ है, आप महाराष्ट्र में खून करके भी अगर आप सरकार में हैं तो आप माफ हैं, आपके ऊपर कोई सवाल नहीं उठाएगा। लेकिन अगर यही दिल्ली में हो रहा है तो मोदी जी के नाम पे गालियां देना शुरू कर देते हैं, उत्तर प्रदेश में होता है तो मोदी जी के नाम पे गालियां देना शुरू कर देते हैं। महाराष्ट्र की तानाशाही किसी को नजर नहीं आती, जेएनयू वालों को भी नजर नहीं आती, लिबरल गैंग को भी नजर नहीं आती, मोमबत्ती अवार्ड वापसी गैंग को भी नजर नहीं आती। अब कोई नहीं बोलेगा कि सिटिंग विधायक को आप जेल कैसे लेके चले गए।
जी। अच्छा, जिस तरीके से देखिए आप Mumbai की बात कर रहे हैं, अब Mumbai में ये लोग, चाहे वो रेप केस अभी एक हुआ था Mumbai में, बहुत बड़ा रेप केस था, हाँ, उस पर किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। और अब इस तरीके की जो घटनाएं आ रही है, चाहे वो अर्नब गोस्वामी का टीआरपी स्कैम केस था, बिल्कुल साफ हो गया है कि ये Uddhav Thackeray की साजिश थी, परमबीर सिंह की साजिश थी। तो इस तरीके की तानाशाही करके इन्होंने एक पत्रकार को फंसाया था, अब नेताओं को ये लोग फंसाने की कोशिश।
देखिए, हाथरस का केस जब आपको हुआ था तो आपको याद होगा, मैं खुद ये बात कहती हूँ कि आधी रात की किसी लड़की के, किसी बेटी के को अंतिम संस्कार पेट्रोल डाल के जिस तरह से जलाया था पुलिस ने, वो गलत किया था, अमानवीय था, उन सबको जेल होनी चाहिए थी, वो सब लोगों ने गलत किया, मानवता के खिलाफ था। अब सेम चीज लागू होती है महाराष्ट्र में। जो लोग बंगाल से हाथरस गए, जो महाराष्ट्र से हाथरस गए, जो दिल्ली से हाथरस गए, उदित राज जैसे नेता, बहुत सारे एक्टिविस्ट जो फेक एक्टिविस्ट हैं इस देश के, हाथरस चलो का नारा लगा के बसें भर भर के जाते थे। वो भाई बहन जो कॉमेडियन है दोनों, जब उनको जाने नहीं दे रही थी पुलिस, आपको यमुना एक्सप्रेस में भी याद हो, गिर गिर के जाते थे, एक्शन कर करके जाते थे। वो सारे लोग Mumbai में जो साकीनाका का केस हुआ है, जहां पे निर्भया जैसा एक केस हुआ, निर्भया 2012 का केस था, आज भी हमारे देश में निर्भया नहीं रुकी। हमारे यहाँ आज भी वही हो रहा है, बलात्कार करते हैं, मार देते हैं, गला घोट देते हैं, बेटी के प्राइवेट बॉडी पार्ट्स में आप रॉड डाल देते हैं, कितना ही अमानवीय है। कहने में भी बुरा लगता है, शर्म आती है कि जो लोग वीडियो देख रहे होंगे क्या सोचते होंगे, लेकिन लोगों को उजागर करना जरूरी है। मनीषा जी, आज कोई भी नेता, वो भाई बहन महाराष्ट्र क्यों नहीं गए, बंगाल से महाराष्ट्र क्यों नहीं गए, उदित राज हाथरस चलो की जगह साकीनाका महाराष्ट्र चलो, Mumbai चलो क्यों नहीं बोलते? वो सारे लोग, वो सारी मीडिया जो दस दस दिन तक खूंटा गाड़ के बैठी थी हाथरस में, वो Mumbai क्यों नहीं गए, Mumbai के बारे में क्यों नहीं बात हुई? जो इतनी सारी चीजें महाराष्ट्र में हो रही हैं एक के बाद, वो रेप भी बड़ा रेप था। इसका मतलब जब आपने रेप की बात की मनीषा जी, तो जब रेप होगा तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, रेप किस राज्य में हुआ, वहां किसकी सरकार है। अगर राजमाता और राजमाता के बंधुओं की सरकार है तो वहां चुप रहना है, वहां कुछ नहीं बोलना, वहां भाई बहन मुंह पे टेप लगा लेंगे। यूपी है तो जाना है, और अगर यूपी में रेप हुआ है और रेपिस्ट अगर मुसलमान है तो भी चुप रहना है, क्योंकि अभी खो खो की राष्ट्रीय खिलाड़ी, आपको याद होगा कि जो रेलवे ट्रैक से कहीं से गुजर रही थी, वो बेटी एक इंटरव्यू दे के आ रही थी, गला घोट दिया, बलात्कार करने की कोशिश की और कैसे उसके फोन से ट्रेस किया है। तो आप ये सोचिए, क्योंकि जो उसमें रेपिस्ट था वो एक मुसलमान था। मैं तो कहती हूँ जो हम मुसलमान की जब बात करते हैं तो वो जिहादी माइंडसेट का था। तो जो इस तरह के आतंकी माइंडसेट के लोग हैं, चाहे वो हिंदू हैं चाहे मुसलमान हैं, लेकिन क्योंकि ये एक पर्टिकुलर पार्टीज के ये वोट बैंक हैं, वहां पे ये चुप हो जाएंगे।
यूपी में भी जब अगर बलात्कार होता है, दलित बेटी, दलित बेटी, दलित बेटी, लेकिन दलित बेटी का जब बलात्कार आजमगढ़ या रामपुर या ऐसी किसी जगह होता है जिसने बलात्कार किया, अगर वो एक विशेष समुदाय से आता है तो चुप रहना है, तो नहीं बोलना है। दलित बेटी दिल्ली में दिखती है, दिल्ली में दलित बेटी दिखती है, दिल्ली में भाई बहन बैठ जाते हैं, जिसके ऊपर केस भी हुआ है युवराज पे, जब उन्होंने बेटी का नाम उजागर किया, आइडेंटिटी उजागर की, लेकिन ये लोग महाराष्ट्र में नहीं जाते। इसका मतलब रेप हो तो देखो किस राज्य में हुआ, किस जाति की बेटी है जिसका बलात्कार हुआ, रेपिस्ट किस जाति का है ये भी देखो। ये ऐसे गिरे हुए नेता हैं कि जिनको बेटियों से, बेटियों के सम्मान से कोई लेना देना नहीं है। ये बेटियों की लाश पे बैठ के भी उनको नोच सकते हैं। ये उस तरह के लोग हैं, क्योंकि आने छह महीने में चुनाव है, चुनाव के लिए कुछ भी करेंगे। यूपी में अभी कल कोई पानी की कोई नदी बाढ़ आ जाए, जो एक नेचुरल चीज है, कोई डिजास्टर हो जाए, अर्थक्वेक आ जाए, कुछ हो जाए, ये सारा समुदाय पहुंच जाएगा उत्तर प्रदेश। योगी जी ने ये नहीं किया, योगी जी ने वो नहीं किया, योगी जी, अरे भैया केरल और महाराष्ट्र में अभी भी कोविड के केसेस हैं, लगातार केरल में कोविड केसेस बढ़ रहे हैं, कोई केरल की बात नहीं करता, कोई महाराष्ट्र की बात नहीं करता। डुअल स्टैंडर्ड की राजनीति ही इनको डुबाएगी।
और ये जो BJP नेताओं पर लगातार अटैक कर रहे हैं, चाहे नारायण राणे हो, अब Kirit Somaiya हो, तो इस तरीके से BJP के ही नेताओं को क्यों टारगेट कर रहे हैं? क्यों अपने नेताओं को क्यों नहीं पकड़ते? अनिल देशमुख के ऊपर इतना बड़ा मनी लॉन्ड्रिंग का
देखिए, बिल्कुल सही सवाल आपने पूछा। अभी दो दिन पहले आपको पता होगा कि अर्नब गोस्वामी का टीआरपी केस में सचिन वाजे, जो इनका आका था, जो गृह मंत्री, जिसके ऊपर सौ करोड़ की उगाही का इल्जाम किसी और ने नहीं लगाया, उनके ही लोगों ने लगाया। जिस टीम में वो चोरी किया करते थे, दो हज़ार चार का सचिन वाजे, जिसको एक केस में, मतलब ख्वाजा यूनुस का एक केस था जिसमें कस्टोडियल डेथ हुई थी, उस केस में उसको निलंबित किया गया पंद्रह ऑफिसर्स को, जिसमें सचिन वाजे भी था। सचिन वाजे को उठा के अचानक से सुशांत के डेथ के पहले, सुशांत के मर्डर के पहले, I call it a murder, Sushant के मर्डर से पहले उसको आप अचानक से उसकी बहाली कर लेते। अब सचिन वाजे ने कहा कि मुझसे दो करोड़ रुपए मांगे थे, ये ऑन रिकॉर्ड है, ये उसने कहा है जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कि दो करोड़ रुपए अनिल वा, अन, सचिन वाजे ने अनिल देशमुख, अनिल देशमुख ने सचिन वाजे से मांगे थे, ये कह के कि दो करोड़ रुपए दो, मैं तुम्हारी बहाली कराऊंगी, रीइंस्टेट कराने के लिए। और मैं आगे किसी बड़े नेता का नाम सचिन वाजे ने बोला कि ये उनको देने के लिए और आपकी बहाली हो जाएगी। अब वही लोग, वही परमवीर सिंह, वही सचिन वाजे, वही ये सौ करोड़ जो मिलके खा रहे थे, ये सब पकड़े गए। गलती सचिन वाजे से ये हुई कि उसको लगा जैसे हमने सुशांत का केस दबा दिया, हमने दिशा सालियान का केस दबा दिया, हमने कंगना का दफ्तर तोड़ दिया, हमने बड़े, अब हम इंटीलिया का भी केस, केस में ऐसे, अरे भैया अंबानी के, अंबानी देश के इतने बड़े उद्योगपति हैं, हजारों लाखों लोगों को वो उन घर चला रहे हैं, वो इतने बड़े इंडस्ट्री से, आपको लगा कि आपने जैसे सुशांत के केस में किया आप वैसे ही करके निकल जाएंगे, लेकिन मनीषा जी कर्मा रिटर्न्स, सुशांत का केस तो अभी चल रहा है, लेकिन जो लोग उसमें इन्वॉल्व थे, लीपापोती कर रहे थे, आप देखो सब फंस गए। अब सचिन वाजे अनिल देशमुख पे इल्जाम लगा रहे हैं, परमवीर सिंह को मैंने देखा दो दिन से ही is missing, तो मिसिंग मतलब Mumbai पुलिस कमिश्नर भागा भागा फिर रहा है, Mumbai पुलिस फोर्स और महाराष्ट्र की पुलिस फोर्स और वहां की सरकार ढूंढ नहीं पा रही है, या परमवीर सिंह को भगा दिया है। ये भी हो सकता है कि परमवीर सिंह को भगा दिया, अब जिसने भी भगाया हो, जिसको इस बात का डर है कि अगर परमवीर सिंह मिल जाएगा तो हमारे भी पत्ते खोलेगा। अभी तो सिर्फ सचिन वाजे, सचिन वाजे के बाद परमवीर सिंह, फिर अनिल देशमुख। अब अनिल देशमुख क्योंकि सरकार में बैठे हुए गृह मंत्री, हो सकता है ये उसके ऊपर वाले आके का नाम ले दें। आकाओं का नाम छुपाने के लिए सारी चीजें हो रही हैं। सोमैया जी के साथ भी जो हुआ है आज, वो सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि उनको डर है कि एक के बाद एक जो परतें महाराष्ट्र सरकार की खुलती जा रही हैं, ये जो 100 करोड़ की सरकार है, डर के मारे ये 144 लगा देते हैं, डर के मारे सचिन वाजे को, कल तक सचिन वाजे इनके लिए बहुत अच्छा था, कल तक सचिन वाजे इनके लिए बहुत दूध का धुला था, आज अचानक से सचिन वाजे चोर हो गया। परसों डिबेट में मैंने पूछा कि जब आपने रीइंस्टेट किया इसको, एक नंबर का चोर, महाचोर, करप्ट आदमी को, तो भी आपके लिए दूध का धुला था। महाराष्ट्र के सारे बड़े केसेस आपने अर्नब गोस्वामी के घर 40 लोगों के साथ एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के साथ जाना और दरवाजे, घर का दरवाजे पे लात मार के जाने वाला व्यक्ति यही था, तभी आपके लिए बहुत अच्छा था, बेस्ट ऑफिसर। अब अचानक से क्योंकि आपके अनिल देशमुख पर 2 करोड़ का इल्जाम लगाता है तो ये बहुत बुरा हो गया। तो इसका मतलब ये ऊपर से लेके सब मिले हुए हैं, उन कर्मा रिटर्न्स, ये सब के सब जाएंगे जेल। आप देखिएगा, चाहे सुशांत का केस हो, अर्नब का केस हो, सोमैया जी का केस हो, सोमैया जी अगली बार लड़ेंगे तो फिर जीत के आएंगे, क्योंकि जनता को पता है कि उनके साथ गलत हो रहा है। ये सब जितने देशद्रोही टाइप लोग हैं, ये जितने ऐसे लोग हैं जो समाज में सच्चाई को छुपाना चाहते हैं, ये सब जेल जाने वाले लोग हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रीति जी। ये थी हमारे साथ Preeti Pandey जी। देखिए जिस तरीके से इन्होंने हमें डिस्क्राइब करके बताया सारी चीज़ें, जो भी सिचुएशन महाराष्ट्र में रही है शुरुआत शुरुआत से ही, चाहे सुशांत का केस हो, चाहे नारायण राणे पर हमला हो या फिर BJP नेता Kirit Somaiya पर हमला हो, ये सिर्फ अपनी तानाशाही दिखाते हैं और तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं महाराष्ट्र में बैठकर। आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।